Hello guys, so I welcome all of you to our YouTube channel Gyan with sachin. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ENGINEERING DRAWING 2nd, जो कि सेकंड सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए कुछ हम thirty two thirty five most important question लेकर आए हैं जो आपको सेमेस्टर एग्जाम में बहुत मदद करने वाले हैं। क्योंकि ENGINEERING DRAWING में इतना लंबा नहीं है, कुछ ऐसे पर्टिकुलर क्वेश्चंस हैं जो हर बार पूछे जाते हैं और इनमें क्या पैटर्न है उसको मैं समझा दूँगा, जिससे आपको थोड़ा सा ईजी हो जाएगा। आपकी ईडी में जो बैक आने के चांसेज हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा सब्जेक्ट में अगर किसी सब्जेक्ट में बैक आती है लोगों की तो है ईडी में, क्योंकि ईडी में उनको साफ़ सफाई नहीं मालूम होती और बहुत सारे तरीके नहीं मालूम होते, जिससे उनके ईडी में बैक के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो हम ईडी के जो ENGINEERING DRAWING 2nd के कुछ ऐसे फैक्ट्स हैं जिन्हें हम आपको समझा देंगे, क्योंकि इसमें क्या होता है कि एक अथवा करके और एक डायमेंशन टाइप के क्वेश्चन के पूछा जाता है। मतलब सपोज करिए पूछ लेगा कि किसी पांच प्रकार की की का नाम बताइए और ऊपर में किसी कपलिंग का दिया होगा, डायमेंशन और सब कुछ दिया होगा जिसे आपको बनाना होगा। तो उस पैटर्न को समझिए, दोनों क्वेश्चन को सॉल्व करने के बाद उतना ही नंबर मिलना है। तो हम ऐसे कुछ क्वेश्चंस को पकड़ कर बैठे हैं जिससे हमको चालीस से पैंतालीस नंबर मिलना थोड़ा सा ईजी हो जाए। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो अगर चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। आगे बात करते हैं ईडी के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में पहले चैप्टर से। अगर पहले चैप्टर्स के बारे में बात करें, असेंबली ड्राइंग जो है जॉइंट्स के बारे में है यहाँ, तो पहले लैप जॉइंट्स और दूसरा ब्रिडल जॉइंट, इन दोनों से ही पूछेगा। पहला ही क्वेश्चन होगा जो कि कंपलसरी क्वेश्चन होगा, जो आपका एग्जाम आएगा उसमें, जो एग्जाम का पेपर आएगा उसमें पहला ही क्वेश्चन जो होगा वो कंपलसरी क्वेश्चन होगा कि यहाँ से आपको पंद्रह नंबर मिलने हैं और इस क्वेश्चन को अनिवार्य, जैसे आपने फर्स्ट सेमेस्टर में गुटखा अगर आता था तो वो अनिवार्य होता था, अगर आप उसे नहीं बनाएँगे या आप उसे कुछ भी नहीं बनाएँगे तो आगे आपकी कॉपी चेक नहीं की जाएगी। वैसे इसमें भी होता है, लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वो क्वेश्चन ही आ जाए, ऐसा भी नहीं ज़रूरी है कि वो क्वेश्चन आए उसकी जगह पर कुछ और दे दे जिसमें आपको और एक क्वेश्चन बढ़ा देगा, तो ये कंपलसरी वाला टाइप भी हट जाएगा। लेकिन जो पैटर्न है वो इसी तरीके का है कि एक कंपलसरी क्वेश्चन होता है। अब इसके बारे में बात करें, इसमें आता क्या-क्या है, तो अगर लैप जॉइंट से बात करें तो corner having joint, cross having joint, lap joint और टी हैविंग जॉइंट और डोवटेल हैविंग जॉइंट, इन चारों में से एक क्वेश्चन के चांसेस बढ़ जाते हैं। जैसे पिछली बार ब्रिडल जॉइंट पूछा था, तो इस बार चांसेस हैं कि लैप जॉइंट से क्वेश्चन जरूर आए। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये सब समझने वाली चीज़ें हैं जिसे आप भी समझेंगे अपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को उठा करके, तो आपको काफ़ी आसानी होगी। अब हम बात करें ब्रिडल जॉइंट, ऐसा भी जरूरी नहीं कि लैप जॉइंट से ही पूछे, ब्रिडल जॉइंट से वही क्वेश्चन उठा के पूछ सकता है। Corner bridle joint, dovetail bridle joint और मेट्रेट जॉइंट और टी ब्रिडल जॉइंट, तो इतने ही हैं कि जो आपको पहले चैप्टर से पूछे जाएँगे और बहुत ज़्यादा नहीं है। आप चाहेंगे तो इसे फटाफट इसका रिवीजन कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं कि दूसरे चैप्टर के। दूसरे चैप्टर में जनरली क्वेश्चन पूछा जाता है एक ऑप्शनल में कि जो क्वेश्चन पहला दिया होगा उसके ऑप्शन में nomenclature of screw threads, screw thread का चित्र बनाइए, उसमें क्या क्रस्ट है, क्या पिच है, मतलब जितना भी उसका नॉमेनक्लेचर होगा उसको आपको दिखाना होगा। तो आप सेकंड चैप्टर में जाएंगे और आपको यहाँ पर मिल जाएगा। External thread, internal thread, right hand thread, left hand thread, ये भी पूछ सकता है। कभी-कभी क्या होता है कि दो दो नंबर करके क्वेश्चन भी, चार चार नंबर करके क्वेश्चन बनाए जाते हैं, जिससे क्या होता है कि वो तीन चार नंबर में भी पूछ लेता है। ऐसे पैटर्न बना देते हैं एग्जामिनर, वो आपको समझने लायक है। आगे बात करते हैं, जितने भी ये थ्रेड देख रही हैं इनमें से एक थ्रेड आप फिक्स समझिए कि आना ही आना इस बार है। बी एस डब्ल्यू थ्रेड हो गई, मैट्रिक थ्रेड हो गई, अमेरिकन थ्रेड हो गई और बी ए थ्रेड हो गई, स्क्वायर थ्रेड हो गई, नकल थ्रेड हो गई, एकमे थ्रेड हो गई। अब इसमें से चांसेस ज़्यादा किसके होते हैं? चांसेस ज़्यादा होते हैं नकल थ्रेड के, एकमे थ्रेड के, मैट्रिक थ्रेड के और स्क्वायर थ्रेड के। तो इनके चांसेस ज़्यादा होते हैं, इन्हें आप समझ लीजिए और अच्छी तरीके से नोट कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, वो अगले चैप्टर की तरफ, वो है तीसरा चैप्टर। तीसरा चैप्टर में क्या पूछेगा आपको, या तो हेक्सागोनल नट पूछ लेगा, स्क्वायर नट पूछ लेगा और फ्लैंज नट पूछ लेगा, इनमें से कुछ पूछ लेगा। और इनमें से अगर नहीं पूछा तो आपको पूछ लेगा हेक्सागोनल हेडेड बोल्ट और square headed bolt, Lewis bolt, cotter bolt और आई बोल्ट, इनमें से कुछ पूछ लेगा। तो थर्ड चैप्टर से इतना ही पूछेगा, या तो नट पूछेगा या तो बोल्ट पूछेगा। पिछली बार शायद नट पूछ लिया था, तो इस बार वोल्टेज के चांस हैं कि बोल्ट का क्वेश्चन जरूर आए। ठीक है फ्रेंड्स, तो आगे बढ़ते हैं वीडियो में, अब आगे बात करते हैं चौथे चैप्टर से। चौथे चैप्टर में है कि लॉकिंग डिवाइस। तो लॉकिंग डिवाइस में तीन से चार क्वेश्चन आते हैं, जिनमें आप इजीली से इजी में आप पंद्रह नंबर आप गेन कर सकते हैं। जैसे चक नट है और लॉक नट है, चक नट को ही लॉक नट कहते हैं। Locking by split pin, castle nut और लॉकिंग नट। अब पूछता कैसे है इसमें क्वेश्चन, तो दोस्तों पूछता इस तरीके से है कि किसी लॉकिंग डिवाइस, दो प्रकार के लॉकिंग डिवाइस को बताइए। ठीक है, तो चक नट बना दिए और कैसल नट बना दिए, आपका काम खत्म हो गया। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं पांचवें चैप्टर से। तो पांचवें चैप्टर से चार क्वेश्चन है। या तो आपको कैप स्क्रू पूछेगा, मशीन स्क्रू पूछेगा, सेट स्क्रू पूछेगा, या तो ग्रब स्क्रू पूछेगा। ठीक है फ्रेंड्स, इसके अलावा आपको कुछ नहीं पूछने वाला। कह देगा कि किन्हीं तीन प्रकार के स्क्रू बनाइए, तो आप बना देंगे, फटाक से आपका काम हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अपने सिक्स्थ चैप्टर के ऊपर। वह है कि इसमें किसी पांच प्रकार की की के बारे में पूछ लेगा, तो आप पांच प्रकार की की जो भी इजी आपको लगे आपके बुक में दिया होगा उसे आप तैयार कर लीजिए और फटाक से बना देंगे, क्योंकि पिछली बार भी ये क्वेश्चन पूछा गया था। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, तो पिछली बार भी ये क्वेश्चन आप लोगों को पूछा गया था। अब इसमें जो हार्ड क्वेश्चन आते हैं वो क्या आते हैं, इसको आप समझिए। Jib and cotter joint, spigot and socket joint और नकल जॉइंट, इनके बारे में आपको अच्छी तरीके से प्रिपरेशन कर लेना है, क्योंकि ये पंद्रह नंबर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो आगे बढ़ते हैं। अब हम अपने सातवें चैप्टर के बारे में बात करते हैं।
जो कि हेड है। तो हेड वाला जो चैप्टर है इसमें आपको पूछ लेगा कि फाइव टाइप्स के रिवेट हेड बताओ, तो आप फाइव टाइप के रिवेट हेड जो भी आपको ईजी लगे आप उन्हें तैयार कर लीजिए, तो उसे आप कर सकते हैं। फिर पूछ लेगा single riveted lap joint, double riveted lap joint, इनके बारे में बताइए, या single riveted single cover butt joint या single riveted double cover butt joint, इनके बारे में पूछ लेगा। तो इस चैप्टर से इतना ही होता है। अब सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर जो हमारा ENGINEERING DRAWING का है वो है कपलिंग्स। अब कपलिंग्स में क्या होता है कि दो प्रकार की कपलिंग है। कपलिंग में क्या होता है, दो प्रकार की कपलिंग है। पहला रिजिड कपलिंग और दूसरा फ्लेक्सिबल कपलिंग। अब क्वेश्चन कैसे आते हैं कपलिंग में? कपलिंग में पूछ लेगा कि किसी एक प्रकार की फ्लेक्सिबल कपलिंग बनाइए या किसी एक प्रकार की रिजिड कपलिंग बनाइए, बॉक्स और मफ कपलिंग, फ्लैंज्ड कपलिंग। जैसे रिजिड कपलिंग में है बॉक्स और मफ कपलिंग और दूसरा फ्लैंज्ड कपलिंग। ये हमने इजी देख करके आप लोगों के लिए बनाया है। आप चाहें तो एक दो चेंज करके आप अपने हिसाब से तैयार कर लीजिए। कपलिंग में एक ही पूछेगा, ये नहीं कि तीन प्रकार के बनाइए, पांच प्रकार के बनाइए, क्योंकि इतना बड़ा है कि एक ही बनाने में बहुत दिक्कत होती है। तो फ्लेक्सिबल कपलिंग से universal coupling, old oblique Helms coupling, तो इनको आपको तैयार कर लेना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपका इतने से पूरा सिक्सटी आउट ऑफ सिक्सटी हो गया। अब आप जितनी इसके ऊपर प्रिपरेशन करते हैं वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितने नंबर गेन करना चाहते हैं, क्योंकि ENGINEERING DRAWING का सिलेबस थोड़ा सा कठिन है। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय। हमको लगता है कि आप अच्छे से समझ में आया होगा और आप प्रिपरेशन भी अच्छे से करेंगे।